Dido queen of Carthage five act में एक ड्रामा है। Christopher Marlow ने Thomas Nashe के साथ मिलकर इसको लिखा था। 1587 और 1594 के बिटवीन में भी इसको लिखा गया था और 1594 में पब्लिश करवाया गया था। ये विर्जिल के एनिड की फोर्थ बुक में जो Dido और एनिस की कहानी दी गई है उस पर आधारित है। इसका पूरा नाम है the tragedy of Dido queen of Carthage. इसके कैरेक्टर देख लेते हैं। Dido कार्थेज की Queen है। एनीज एक ट्रोजन हीरो है, ये एनकाइसिस और वीनस का बेटा है। एस्केनियस ये एनीस का बेटा है। यारबस ये Dido का प्रेमी है। एना Dido की सिस्टर है। लियोनस, क्लोन्थस एंड सरजस्टस ये एनिस के साथ सर्वाइवर्स हैं जो फॉल ऑफ ट्रॉय के बाद वहां से बच निकले थे। अकाटस ये एनिस का क्लोज फ्रेंड है। एक नर्स है जो Dido के कहने पर अस्केनियस को अपने पास रखती है। जुपिटर देवताओं का राजा है। जूनो ये चीफ गॉडेस है, जुपिटर की वाइफ है। गैनीमीड ये जुपिटर का यंग लवर है और कप बेयरर है। वीनस गॉडेस ऑफ ब्यूटी है और ये एनिस की मदर भी है। क्यूपिड गॉड ऑफ लव है और ये भी वीनस का बेटा है। हर्मिस ये एक मैसेंजर गॉड है, इसे मरकरी के नाम से भी जानते हैं। चलिए कहानी शुरू करते हैं। देवताओं का राजा जुपिटर यंग गैनीमीड के प्यार में पड़ जाता है। गैनीमीड यहाँ एक लड़का है, आप कंफ्यूज मत होना। ये एक ट्रोजन प्रिंस होता है जो बहुत खूबसूरत होता है। इसी वजह से जुपिटर एक ईगल बनकर इसे उठा ले जाता है और इसे अपना कप बेयरर बना लेता है। कप बेयरर उसे कहते हैं जो देवताओं को वाइन सर्व करते हैं। अगर हम ये कहें कि यहाँ होमोसेक्सुअलिटी की बात की गई है तो गलत नहीं होगा। एडवर्ड सेकंड में भी Christopher Marlow होमोसेक्सुअलिटी की बात करता है। इसी वजह से जुपिटर की वाइफ जूनो नाराज़ हो जाती है और वो उनसे बैड बिहेव करती है। जुपिटर ने एनिस को एक काम दिया होता है। एनिस एक ट्रोजन वॉरियर है। ट्रॉय ग्रीक से युद्ध हार गया था और ट्रॉय का पूरी तरह से विनाश हो गया था। एनीज अपने साथियों के साथ वहां से बच निकला था। जुपिटर ने एनिस को कहा था कि वह इटली जाए और वहां एक नया होमलैंड बसाए। एनीज अपने साथियों के साथ यात्रा पर निकल पड़ता है। जुपिटर से नाराज जूनो एनिस के रास्ते में बाधा डालती है।
ताकि वो अपनी मंजिल तक ना पहुंच पाए। एनिस और उसके साथी जिस शिप से जा रहे होते हैं वहां समुद्र में वो तूफान पैदा कर देती है जिसमें वो फंस जाते हैं। वीनस जुपिटर के पास कंप्लेंट लेकर आती है कि जुपिटर अपनी गॉडली ड्यूटीज भूल चुका है, वो उसके बेटे एनिस को नेग्लेक्ट कर रहा है जो कि इटली के लिए जा रहा है। अब वो उस तूफान में भटक गया है जो जूनो ने पैदा किया है ताकि एनिस अपनी मंजिल पर ना पहुंच सके। जुपिटर वीनस से कहता है कि वो इस तूफान को शांत कर देगा, इसलिए वीनस को कोई चिंता नहीं करनी चाहिए। जुपिटर हर्मिस को नेपच्यून गॉड ऑफ सी के पास भेजता है और तूफान शांत करने के लिए कहता है। नेपच्यून तूफान शांत कर देता है। जैसे ही तूफान शांत होता है, एनीज अपने साथियों के साथ कार्थेज के किनारे पर पहुंच जाता है। इधर वीनस भी अपने बेटे पर नजर रखने के लिए कार्थेज पहुंच जाती है। एनिस के साथी भी उससे अलग हो जाते हैं, पर यारबस जो कि Dido का प्रेमी है उसकी हेल्प से कार्थेज के दरबार में दोबारा मिल जाते हैं। Dido एनिस से मिलती है और उससे शिप सप्लाई करने का वादा करती है। वह एनिस से ट्रॉय के फाल की असली कहानी बताने को बोलती है। एनिस उसे सारी कहानी डिटेल में बताता है, जिसमें वह अपने राजा परियम की मौत के बारे में, अपनी वाइफ को खो देने के अलावा अपने बेटे एस्केनियस और बचे हुए लोगों के साथ भागने का वर्णन करता है। Dido का प्रेमी यारबस उसे शादी के लिए मनाता है। Dido भी उसे फेवर करती है, पर वीनस ने कुछ और ही प्लान बना रखे हैं। वीनस एनिस के बेटे एस्केनियस को किडनैप कर लेती है और एस्केनियस की जगह अपने दूसरे बेटे क्यूपिड को एस्केनियस का भेष बनाकर कार्थेज भेज देती है ताकि वो Dido के मन में एनिस के प्रति प्यार पैदा कर सके और एनिस कार्थेज में सुरक्षित रहे। क्यूपिड अपना जादू चलाता है। Dido अपनी सिस्टर एना के पास एनिस के प्रति अपने प्यार का इजहार करती है। एना जो कि यारबस से प्यार करती है, वह भी एनिस को मनाने के लिए Dido को एनकरेज करती है। Dido यारबस को नेग्लेक्ट करती है। इधर जूनो को एस्केनियस के बारे में पता चल जाता है। वह उसे मारकर अपना बदला पूरा करना चाहती है, पर वीनस के समझाने पर वो एस्केनियस को छोड़ देती है और एनिस की हेल्प करने के लिए तैयार हो जाती है। दोनों आपस में मिल जाती हैं और एक दूसरे की हेल्प करती हैं ताकि जूनो एनिस को उसकी मंजिल से दूर रख सके और वीनस एनिस को कार्थेज में सुरक्षित कर सके। अब जूनो एक और तूफान पैदा करती है जिसकी वजह से एनिस और Dido को एक आइलैंड पर एक गुफा में शेल्टर लेना पड़ता है। वहाँ वह एक दूसरे के प्रति अपने प्यार का इजहार करते हैं।
एनिस Dido से कहता है कि वह उसके साथ रहने के लिए अपनी यात्रा भी त्याग देगा। यारबस उन दोनों को गुफा से एक साथ बाहर निकलते देखता है और बहुत ज़्यादा जेलस फील करता है। यारबस को लगता है कि देवता जानबूझकर उसके साथ ऐसा कर रहे हैं, इसलिए वो जुपिटर के आगे सेक्रीफाइस करता है और प्रेयर भी करता है। जुपिटर हर्मिस को एनिस के पास भेजता है ताकि हर्मिस उसे याद दिला सके कि उसे एक काम पूरा करना है। एनिस को यह एहसास होता है कि उसे अपनी मंजिल हासिल करने के लिए Dido का त्याग करना पड़ेगा और वह अपने साथियों से जहाज़ों को तैयार करने के लिए कहता है। वह सोचता है कि उसे Dido को बताना चाहिए कि अब उसे जाना होगा, लेकिन वह यह भी जानता है कि अगर उसने ऐसा किया तो Dido उसे अपने वुमेनली वे यूज़ करके रोक लेगी। Dido को कहीं से पता चल जाता है और वो ट्रोजन्स को रोकने की कोशिश करती है। एनिस फिर से प्यार का इजहार करता है और साथ रहने का प्रॉमिस करता है, मगर Dido अब उस पर विश्वास नहीं करती और वो उसके शिप्स को तड़वा देती है। Dido एस्केनियस को भी छुपा देती है, क्योंकि Dido को लगता है कि एनिस अपने बेटे के बिना वहाँ से जा नहीं सकता, पर एक्चुअल में तो एस्केनियस के भेस में वहाँ क्यूपिड होता है। Dido ऐलान करती है कि एनिस कार्थेज का राजा बनेगा और जिसे भी कोई ऑब्जेक्शन होगा उसे मार दिया जाएगा। एनिस मान जाता है और वहीं पर एक नया शहर बनाने के बारे में सोचता है ताकि वो ग्रीक्स पर दोबारा हमला कर सके। जुपिटर को गुस्सा आ जाता है और वह फिर से हर्मिस को भेजता है ताकि वो एनिस को अपने कर्तव्य का एहसास करवा सके। इस बार हर्मिस अपने साथ रियल अस्केनियस को भी लाता है, जिसे देखकर एनिस को समझ आता है कि उनका प्यार तो क्यूपिड द्वारा पैदा किया गया था, जो कि अस्केनियस के रूप में कार्थेज में ही मौजूद था। हर्मिस एनिस को बताता है कि उसकी मंजिल इटली में है और उसे जुपिटर के ऑर्डर अनुसार इटली के लिए रवाना हो जाना चाहिए। एनिस अनजाने मन से जाने के लिए तैयार हो जाता है। अब यारबस को पता चलता है कि एनिस जाने की तैयारी कर रहा है, तो वो एनिस की हेल्प करता है और वो एनिस को शिप्स भी सप्लाई करता है। इसके बाद एनिस Dido को मिलता है और उसे बताता है कि अब उसे जाना होगा। Dido उसकी मिन्नतें करती है कि वो ना जाए, लेकिन वह ऐसा करने से मना कर देता है। एनिस Dido को दुखी छोड़कर वहाँ से चला जाता है। जिस नर्स के पास Dido ने अस्केनियस को रखा था, जो कि एक्चुअल में क्यूपिड था, वह कहती है कि अस्केनियस गायब हो गया है। Dido उस नर्स को जेल में बंद करवा देती है। Dido एना और यारबस से कहती है कि वह एक चिता जलाना चाहती है जिसमें वह एनी से रिलेटेड सारी चीज़ें जला देगी। वह चिता जलाती है और उसमें खुद भी कूद जाती है।
और अपनी लाइफ को ख़त्म कर लेती है। उसे देखकर यारबस भी चिता में कूद जाता है। यारबस को मरा हुआ देखकर एना भी चिता में कूद जाती है और अपनी जान दे देती है। इस तरह हम इस ड्रामा में एंड में ट्रिपल सुसाइड देखते हैं और यहीं पर यह कहानी ख़त्म हो जाती है।